हेलो स्टूडेंट्स, तो चलिए फिर चलेंगे हम कंपटीशन की राह पे। SSC CHSL का हम आपको प्रैक्टिस सेट देंगे। इसमें इंग्लिश के क्वेश्चंस हैं, MOCK TEST है। इसी प्रकार के प्रश्न आपको मिलेंगे और हो सकता है इसमें अधिकतर जो सिनोनिम एंटोनिम है यही फंस जाएं, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सब। चलिए इसको देखेंगे हम और शेयर करेंगे अधिक से अधिक। जो स्टूडेंट हमारे SSC CHSL के एग्ज़ाम होने वाले हैं फरवरी में, ठीक है, इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, उस तक इंग्लिश का ये वीडियो पहुंचा दीजिए, आपके काम का भी हो सकता है अगर आपने फॉर्म भरा है। चलिए अगला देखेंगे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इसमें क्या करना है, इसमें देखिए पहला क्वेश्चन आपका जो दिया हुआ है ये कह रहा है कि in the following question some parts of the sentences may have error, find out which part of sentence has an error and select the appropriate option. और ये तो सब पता होगा आपको क्या करना है इसमें, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ दिया होता है, बताना है किसमें एरर है किसमें नहीं है। अगर नहीं है तो फोर्थ लगाना है। हम सेंटेंस देखेंगे सीधे, देखिए He added that his previous employee in Lucknow never paid him on time or give, gave him his full dues. उसने बताया कि उसका जो पहले के का कर्मचारी था लखनऊ में, उसने कभी भी समय पे पे नहीं किया, उसको पैसा नहीं दिया या उसके पिछला कोई भी बाकी नहीं दिया। किस पार्ट में गलती है ये बताइए। तीन से चार क्वेश्चन आएंगे आपके एरर डिटेक्शन के, ठीक है। इसमें स्टूडेंट्स जो अगर बात करेंगे पूरे सेंटेंस की तो ग्रामेटिकल कोई एरर नहीं है, ग्रामर की जो गलती है वो कोई नहीं। देखिए ही एडेड सही लिखा है, that his previous employee in Lucknow never paid him on time, on time होता है, और gave him his full dues, ठीक। इसमें जो आपकी गलती है सेंटेंस में एक्चुअली में वो एरर है आपकी, पकड़ पा रहे हैं आप कहाँ पे गलती है, पार्ट ए में है। ए पे पार्ट में कहाँ पे गलती है, क्योंकि देखिए प्रीवियस ईयर पेपर तो होता है, मतलब भूतपूर्व के लिए हम प्रीवियस लगाते हैं, लेकिन अगर वो इसमें जान नहीं है, ठीक है, निर्जीव के लिए previous year paper, previous question, ये तो सही है, लेकिन व्यक्ति पह-, अगर पहले का है तो उसके लिए हम लगाते हैं फॉर्मर। सुना होगा आपने, खूब बोला भी होगा, former prime minister from former chief minister. तो एम्प्लॉय है तो एम्प्लॉय प्रीवियस नहीं होगा, एम्प्लॉयज हमारा होगा फॉर्मर। हम्म, तो आपको क्या करना है इस पार्ट में, इसमें प्रीवियस हटेगा और फॉर्मर लगेगा, ठीक है। तो ए पोर्शन आपका ए नंबर में में आपको सही है, ठीक, गलती यहीं पर है, हमने बताया आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन भी वही है, ए बी सी एक दो तीन चार, नो एरर। कहाँ कहाँ पढ़िए इसको, पढ़िए, बताइए कहाँ पे है गलती। Even if we missed a day's work our salaries are not cut and we were paid in full. अगर हम एक दिन मिस भी कर देते हैं तो कोई बात नहीं, हमारी सैलरी नहीं काटी जाएगी, हमको पूरी तरह से पेमेंट किया जाएगा। बताना किस पार्ट में गलती है और क्या है। देखिए इसको पढ़िए, even if we missed a day's work, या हालांकि हम मिस कर देते हैं एक दिन का काम, तो प्रकृति के तत्वों के साथ एपोस्ट्रोफी एस लग जाता है। डेज है, आवर्स है, सन्स है, मून्स है, ये सही है। इफ़ वी मिस्ड, यदि हमने मिस कर देते थे एक दिन का भी काम का, अगर हम गैप कर देते थे तो क्या होता था, our salaries are not cut, we were paid in full. अब देख रहे हैं आप, जैसा देख रहे हैं ये भी पास्ट है, पास्ट की रचना अगर वाला सेंटेंस है तो कोई प्रेजेंट वाला कहाँ से आ जाएगा। अगर कोई बात पास्ट की चल रही है स्टूडेंट, या जिस काल में चल रही हो, तो उसी काल में सेंटेंस होगा पूरा। आएगा एक नॉर्मल सेंटेंस चल रहा है आपका असर्टिव सेंटेंस, तो अब ये पास्ट की बात है तो ये आर नहीं आएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका वेयर, ये हो जाएगा। तो समझ पा रहे हैं गलती आपकी कहाँ है, गलती आपकी यही है, आर की जगह क्या होना चाहिए, वेयर होना चाहिए, पास्ट में होना चाहिए घटना। तो आपके किस पर, ये किस पार्ट में है, ये आपका पार्ट टू में है, बी ऑप्शन, ठीक है, ये हो जाएगा। ए बी सी डी ऊपर नीचे हो गया, वो तो प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो आप समझ रहे हैं। अगला देखेंगे हम, दो एरर के क्वेश्चन हो गए। अगला एरर में क्या कह रहा है, अगला वाला हमारा कह रहा है कि they have told it is the fitness of things that the legislature should be taken into confidence on bricks. अब इसमें कहाँ पे है एरर, इसमें करना है improve the bracketed part of the sentence. अच्छा, इसमें थोड़ा सा अलग है, इसमें जो ये है ब्रैकेट पार्ट वाला ये है ना, इसको इसके स्थान पर क्या होना चाहिए, ये बी सी डी ये बताना है, ठीक है।
इसमें इम्प्रूव करना है, जिस जो पार्ट ब्रैकेट वाला है, ब्रैकेट के पार्ट को इम्प्रूव करना है। तो क्या होगा, दे हैव होल्ड, बताइए इस सेंटेंस में क्या है, आप समझ ही रहे होंगे। दे हैव होल्ड अगर दिया है तो सबसे पहली बात तो हैव हैज़ हैव हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, ठीक है, इजी है, बहुत टफ नहीं है। होल्ड का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, हेल्ड होता है, आयोजित होना, हम्म, या होल्ड मतलब पकड़ना, ये भी होता है। हम्म। अब इसमें क्या होगा, they have held, they have held किस पार्ट में है, बी में है, बी में है दे हैव हेल्ड, तो इधर आपकी होगी इधर, ठीक। चलिए अगला देखें, अगला क्या कह रहा है, अगला हमारा सेंटेंस कह रहा है कि select the most appropriate option to substitute the underlined segment in the following in the given sentences, if there is no need to substitute it select the no substitution. चलिए कहाँ पे सुधार की इसमें ज़रूरत है, the entrance universities abroad was the biggest challenges. इसमें जो अंडरलाइन पार्ट है इसे बताना है इसको कौन सा रिप्लेस करेगा। तो entrance university abroad was the biggest challenge, had been the big होगा, इज द बिगर होगा, हैज़ बीन बिगर होगा। जो ये जो पार्ट हमने ग्रीन से अंडरलाइन किया है यही सही है, इसमें नो ज़रूरत नहीं है, वाक्य ठीक लिखा है आपका, ठीक है। तो वॉज भी लिखा है, पास्ट को दिखा रहा है, ठीक है, और इसमें बिगेस्ट सुपरलेटिव डिग्री पर दा लिखा है, चैलेंज लिखा है, सब सही है, कोई ज़रूरत नहीं है। इसी तरह अगला देखिए, अप्रोप्रिएट वर्ड आपको बताना है जो इसमें भरे जाएंगे, फिलर्स भी आपके एग्जाम में आएंगे। The chairman advise them to build a bridge between the two companies using, कौन सा शब्द हम भरेंगे पांचवें नंबर में, पांचवें नंबर में कौन सा शब्द भरेगा, स्ट्रेंथ माने शक्ति, कंट्रोल माने नियंत्रण, कंपटीशन प्रतियोगिता, निगोशिएशन माने सहयोग या आपसी की समझ, आपस की समझ, आपस की बातचीत, बातचीत करना आपस में। तो क्या होगा, चेयरमैन एडवाइस देम, चेयरमैन ने उनको सलाह दी टू बिल्ड ए ब्रिज, की एक ऐसा पुल बनाया जाए बिटवीन द टू कंपनी, दोनों के कंपनियों के बीच में ऐसा माध्यम बनाया जाए यूजिंग, जिससे बातचीत का रास्ता तय हो। कैसे, नेगोशिएशन डी होगा आपका, यूजिंग नेगोशिएशन, वही आपसी समझ है, सहयोग की भावना विकसित हो, नेगोशिएशन एंड कंप्रोमाइज, नेगोशिएशन हो, आपस में बातचीत हो, समझ हो और समझौता हो, ठीक, ऐसा ये चीज़ है।
अगला इसमें फिलर है, फिल करना है, इसमें कौन सा फिल करेंगे हम। छठा है the the pilgrim grew increasingly aware of the of sacred Buddhist text in the Chinese language and decided to travel to India in search of them. जो तीर्थयात्री थे उनमें बढ़ बढ़ गई grew increasingly awareness of the, किस चीज़ की जागरूकता बढ़ गई, ऑफ सेक्रेड बुद्धिस्ट टेक्स्ट, किस चीज़ की जागरूकता बढ़ गई। देखिए कौन कौन से शब्द हैं। परसिस्टेंस का मतलब नोट कर लिए, कई बार आ चुका है। परसिस्टेंस का मतलब होता है दृढ़ता, पैरिटी मतलब होता है समानता, प्रेफरेंस माने होता है एक प्रेफरेंस देना, वरीयता देना, पॉजिटिव माने होता है कमी, क्या होता है कमी, यही है एक्चुअली में, पॉजिटिव हो जाएगा। द पिलग्रिम तीर्थयात्रियों में बढ़ गई बौद्धिस्ट टेक्स्ट के की कमी की जानकारी, जो सेक्रेट बुद्धिस्ट टेक्स्ट थी उसकी कमी थी, इस चीज़ की जानकारी बढ़ गई, ये है आपका, ठीक है। बाकी कोई नहीं फिक्स हो रहा है आपका, दृढ़ता, ये प्रेफरेंस पॉजिटिव नहीं है, पैरिटी नहीं, पॉजिटिव हो जाएगा। फिलर्स के क्वेश्चन भी ध्यान से करिएगा, आएंगे जरूर fillers, S S C H S L में एस एस सी फिलर्स देते हैं। चलिए अगला देखेंगे, अगला क्या कह रहा है। अगला है आपका सेंटेंस है कि select the correct active form, active voice, direct direct दो दो वाक्य, एक एक वाक्य आपको मिल सक मिलेंगे देखने को। तो इसमें क्या करना है आपका, only home vote home cooked is eaten by us, ठीक है, पैसिव वॉइस का वाक्य है, इसको एक्टिव वॉइस बनाना है। आप सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट, सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट, ये सीधा रूल है। तो अब ये बाई है तो ये तो पैसिव वॉइस में, एक्टिव वॉइस में क्या होगा, वी का अस का हो जाएगा सब्जेक्ट वी, वी से सब, वी से कौन सा वाक्य शुरू है, सभी वाक्य वी से शुरू है, ठीक है, कोई बात नहीं। किस टेंस का है ये पकड़िए, ये इज, इज है और थर्ड फॉर्म है। इज और थर्ड फॉर्म किस में लगती है, ये लगती है आपकी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लगती है। हम्म, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कौन कौन से दिए हुए हैं आपके, देखिए ये नहीं है, ये नहीं है, सॉरी ये है, ये है आपका, हम्म, और ये नहीं है, ये नहीं है, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट का केवल एक वाक्य आपका दिया है, वो है आपका सी नंबर का, सी, सी नंबर का। तो स्टूडेंट सातवें नंबर जो वाक्य है ये हमारा हो जाएगा, we eat only home mode made food, only we eat only home made food, ये सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पैसिव सरल है, इजी है। हम्म, अगला देखेंगे कौन सा है आपका, क्या है अगला भी देखिए आपका दिया हुआ है, आपका पैसिव है, सेलेक्ट इसका करना है, select the most appropriate passive form of the given sentence. इस सेंटेंस गिवन फॉर्म की सही आपको पैसिव रूप बताना है। प्लीज़ लॉक द डोर, ये आपका एक्टिव है, इसको पैसिव में कैसे बनाएंगे, कैसे बनाएंगे? तो इसमें बीइंग नहीं होगा, प्लीज़ लेट नहीं होगा, शुड भी नहीं होगा। प्लीज़ वाले वाक्यों में यू आर रिक्वेस्टेड बदलते हैं। प्लीज़ के कैसे बनाते हैं, जब भी प्लीज़ से बनाना हो तो आप यू आर रिक्वेस्टेड टू ये जोड़ देंगे, यू आर रिक्वेस्टेड लिखेंगे और टू लिख के वाक्य में वैसे उतार देंगे। तो यू आर रिक्वेस्टेड लिख लिया, प्लीज़ हटा दिया, lock the door, you are requested to lock the door, ये आपका बी ऑप्शन रहेगा सही। ठीक, बी ऑप्शन आपका सही ऑप्शन रहेगा। ठीक, चलिए अगला क्या करना है, अगला देखिए आ गया फिर वही आपका इनडायरेक्ट स्पीच आ गई। तो इसमें क्या है, ये डायरेक्ट दी है, इसको बनाना है हमको इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट बनाना है। इनडायरेक्ट में कैसे बनेगा, have you got a blue, blue scarf, तुमको ब्लू स्कार्फ मिला। The customer asked the assistant, ग्राहक ने सहायक से पूछा। तो ठीक है, हैव से शुरू है वाक्य की शुरुआत, तो आस्क्ड में दिया होगा, तो आस्क्ड में दिया होगा, ठीक है। ये आस्किंग तो गलत पहले ही निकाल दीजिए इसको, आस्किंग तो नहीं होगा, ठीक है। और हैव है तो इसका मतलब ये जाएगा हैड में, हैव किसमें बदलता है, हैड में। देखिए इस वाक्य में हैव हैव में ही है, कोई बात नहीं, इसको भी हटा दीजिए। अब आपके पास हैव किसमें हैड में बदला है, हैज या हैव बदलता है हैड में। डायरेक्ट में अगर हैज हैव दिया है तो बदलेगा इनडायरेक्ट में हैड में, हैड में इसमें दिया हुआ है डी ऑप्शन। देखिए इसमें भी आपका हैज दिया हुआ, ये सीधा सीधा आ गया, ये सीधा सीधा सरल तरीके से आ गया। हम्म। सबसे अच्छा तरीका ये है कि कौन सा है की अपेक्षा ये निकालना, कौन सा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। ऐसे ही पेपर सॉल्व होते हैं। तो आपने देख लिया, इसमें ही हो गया। अब देखिए कुछ हम सिनोनिम देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, सिनोनिम आ सकते हैं। अब कॉम्प्लासेंट है, कॉम्प्लासेंट का क्या बताना है आपको, आपको सिनोनिम पूछे गए हैं पहले, ठीक है। सिनोनिम बताना है, बताएंगे। दस नंबर बताइए क्या है। ये सुना होगा आपने जब कोरोना के का एड में आया था कि डोंट बी कॉम्प्लेसेंट, आप संतुष्ट मत होइए जब, है ना। तो ये था कॉम्प्लेसेंट माने होता सेटिस्फाई होना, सेटिस्फाइड। कॉम्प्लिसेंट माने आत्मसंतुष्ट, जब तक आप आत्मसंतुष्ट ना हो जाएं घर से बाहर ना निकले, ठीक है, ऐसा था। तो कॉम्प्लेसेंट है ये, इसको मिसस्पेल्ड में भी हो सकता है, दे C M P L A C E N T, complacent मैंने सेटिस्फाइड, अच्छा शब्द है। और इसका आपको बताना है क्या, सिनोनिम बताना है। देखो डिसकन डिसकंटेंट तो ये अपोजिट हो जाएगा। स्मग, सही शब्द क्या है, स्मग। स्मग का मतलब होता है आत्मसंतुष्ट होना। नोट कर लीजिए, आत्मसंतुष्ट के लिए एक वर्ड है smug, S M U G. और complacent, don't be complacent if you want to progress. हाँ, संतुष्ट हो जाएंगे वहीं ज़िंदगी रुक जाएगी, ठीक है। तो कॉम्प्लेसेंट संतुष्ट होना। अब इसमें और है, इसे और जो मीनिंग है इनके भी अर्थ बता दें आपको। डिसकंटेंट असंतुष्ट, एग्रेसिव माने होता है जो बहुत ज़्यादा आक्रामक हो। एमिकेबल, एमिकेबल मतलब हो जो बहुत ज़्यादा नम्र हो, उदार हो, ठीक है। स्मग मतलब हमने बताया कॉम्प्लेसेंट संतुष्ट होना, स्मग आत्मसंतुष्ट होना स्मग बोलते हैं। अगला कौन सा है, अगला है प्रे, अच्छा वर्ड है प्रेसिक्यूशन। प्रेसिक्यूशन है आपका वर्ड। प्रेसिक्यूशन कैसे होगा, उत्पीड़न है, इसका मतलब ए है ऑपरेशन। प्रेसिक्यूशन ऑपरेशन, दबाया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है, उत्पीड़ित किया जा रहा है। प्रेसिक्यूशन बहुत ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। परसिक्यूट अत्याचार करना, ऑपरेशन बहुत ज़्यादा दबा, हाँ, तो ये इसका आपका सिनोनिम हो जाएगा। साथ में कुछ और भी शब्द हैं, इनका भी देख लीजिए। एफ्लिक्शन मतलब होता है कष्ट या पीड़ा, बहुत दर्द हो, दुख हो, तकलीफ हो, एफ्लिक्शन बोलते हैं। परफेक्शन मतलब होता है पूर्णता, ये तो मालूम होगा आपको, उत्कृष्टता, पूर्णता। हम्म, और अगला है स्टिमुलेशन। स्टिमुलेशन है अगला, तो इसका मतलब हो जाएगा स्टिमुलेट कहते हैं ना, उत्तेजित, उत्तेजना उत्पन्न करना, उकसाना, स्टिमुलेट, स्टिमुलेट करना, एक्साइट करना। हम्म, तो परसिक्यूशन, परसिक्यूशन प्रताड़ना, उत्पीड़न, अत्याचार, इसको क्या होगा सिनोनिम, ऑपरेशन। एफ्लिक्शन का मैंने बताया आपको, दर्द, दुख, पीड़ा, हाँ, वर्ड कहीं ना कहीं आ जाते हैं स्टूडेंट, इसलिए इनको हम दो तीन बार बोल देना है। कोविटियस, इसमें देखिए अब उल्टा बताना है, कोविटियस, कोविटियस का बताना है आपको अपोजिट यानी एंटोनिम। तो कोविटियस का मतलब क्या हो जाएगा, देखिए कोविटियस का मतलब हो जाएगा ग्रीडी, लालची होता है। क्या होता है, लालची। कोविटियस का मतलब होता है लालची। अब इसको बताना अपोजिट, लालची क्या हो जाएगा, उदार, दानी, हम्म?
और एक और नोट कर लीजिए, आपका कोविटिस दिया हुआ है तो ये जो एक शब्द आया है एवारिसियस, एवारिसियस, इस एवारिसियस माने ये भी लालची होता है या कंजूस, इसको आप कह सकते हो, दोनों कोविटियस और एवारिसियस सिनोनिम है। तो अब बेनोवलेंट तो इसका हो जाएगा अपोजिट, उदार, परोपकारी, उदार दान देने वाला, दान देने वाला। एक स्टूडेंट और वर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, ये मर्सनरी, मर्सनरी पेड सोल्जर जिसे कहते हैं, one who acts only for money, जो पैसे के लिए लड़ता है केवल, उसको कहते हैं मर्सनरी। एग्जाम में आ जाता है, बहुत एग्जाम में आया है ये वर्ड मर्सेर, मर्सेनरी, वेतन भोगी सैनिक जिसे आप कहते हैं, या ये चीज़ें। और अगला है एग्जीक्यूटिव, मतलब किसी चीज़ को जानने की इच्छा रखने वाला, इसको ये कहते हैं। तो आपने देखा कोविटियस लालच, इसका क्या हो जाएगा बोनेवोलेंट मतलब परोपकारी, लालची का परोपकारी। अगला क्या है देखिए, अगला है आपका, देखिए अगला वर्ड है, क्या पूछा गया है आपको बनाना है मिनिस्क्यूल, मिनिस्क्यूल का बताना है आपको, एंटोनिम अपोजिट बताना है, क्या होगा। मिनिस्क्यूल, मिनिस्क्यूल मिनी, मिनी से, मिनी से है, ये बहुत छोटा है, अत्यधिक सूक्ष्म जिसे आप कहते हो ना, अधिक छोटा मिनी, सूक्ष्म, इसका अर्थ होता है सूक्ष्म। अच्छा, और बड़ा किसका अर्थ होगा, बड़ा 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 ढूंढना है ऐसा सब जिसका मीनिंग बड़ा हो, तो है आपका क्या, विशाल, दानवाकार, गाइगेंटिक, ये है आपका इसका अपोजिट। डॉर्फ नाटा स्मॉल छोटा, डॉर्फ बोना मीगर अपर्याप्त, हम्म, ये होता है बहुत कम, मीगर माने होता है बहुत कम, बहुत कम कोई चीज़ हो। हम्म। तो आप तो मिनिक्यूल नोट कर लीजिए, बहुत छोट, बहुत कम, बहुत छोटा, और गाइगेंटिक विशाल दैत्याकार। और कौन से वर्ड हैं, अगला है मिस स्पेल्ट आ जाए, दो तीन आ गए मैं मिस स्पेल्ट। तो देखिए कौन से मिस स्पेल्ट हैं इसमें, आपको रॉन्ग तीन चार जो शब्द हैं इसमें कौन सा रॉन्गली स्पेल्ट है, कौन सा गलत लिखा गया है, बाकी तीन सही हैं, बाकी तीन कौन सही हैं। अब इसमें जो है आपका, तो इसमें जो कौन सा रॉन्गली है आपका ए, जो ये ऑप्शन है इसमें नंबर सी गलत हो गया है, O double C A T I, ये आपका रॉन्गली स्पेल्ट है, बाकी सही है। कॉमेमोरेट याद करना, ओकेजन अवसर, और कन्वीनियंस ये भी सही है आपका। चलिए पूछ लिया गया one word group of words का जिसका अर्थ एक ही हो, एक अर्थ हो, वाक्यांश के लिए शब्द। एक क्रिटिकल जज ऑफ एनी आर्ट और क्राफ्ट, किसी भी कला अथवा शिल्प का बहुत कायदे से बारीकी से अध्ययन करना क्या कहलाएगा।
क्या कहलाएगा? कला जिसे कह सकते हो आप, कह सकते हो कला निर्णायक या कला का पारखी, बहुत बारीकी से ध्यान देने वाला। हम्म, इसको हम क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे कनेसर। क्या बोलते हैं? कनेसर। ये मिस स्पेल्ट के लिए बहुत फेवरेट मीनिंग है एग्जामिनर का, कनेसर। लवर ऑफ आर्ट या किसी भी चीज़ को बहुत ध्यान से देखने वाला, समझने वाला और चीज़ का ज्ञाता भी हो वो, ये चीज़ है। Lover of art and lover of art and literature, literature तो ये भी कनेसर है। और क्रिटिकल जज of any art and literature and craft, इसको भी कनेसर कहते हैं। एक बार लिख के देख लीजिए, मिसस्पेल्ट में मिल जाएगी स्पेलिंग, ये बहुत बार पूछी जाती है ये meaning. C O double N O I double S है और ई है और उसके बाद यू आर है। तो क्या समझे आप कि डबल एन भी दिया हुआ है और डबल एस भी दिया हुआ है, दो बार एन है और दो बार एस है, कनेसर। अगला देखेंगे अब क्या सोलेम करना है। ईडियम है एक पूछा गया है, idiom, idiom it is a wonder how some people manage on the fence without committing themselves. अब अंडरलाइन जो पोर्शन है इसमें ये आपको बताना, to sit on the fence जो हमने लिखा है ग्रीन से, to sit on the fence, इसका अर्थ क्या होगा ए बी सी डी में? To sit on the fence इसका अर्थ बताना है, तो ये इसको नोट कर लीजिए, remain undecided and unsure, undecided रहना और अनश्योर रहना, ये है to sit on the fence. Sit lazily नहीं है, आलस से बैठना ये भी नहीं है, रिलैक्स करना ये भी नहीं है, दीवार बनाना ये भी नहीं है। To, to sit on the fence का कल अर्थ होगा कि अनिर्णय की स्थिति में और अनिश्चित होने की दशा में, हम्म, ये होगा आपका। ठीक, चलिए अगला देखेंगे अठारह नंबर का। अठारह नंबर क्या है, select the most appropriate meaning of the given idiom है कॉल ऑन। कॉल ऑन को हम क्या कहेंगे? कॉल ऑन, कॉल ऑन का मतलब होता है मुलाकात करना, विजिट करना, हम्म, विजिट करना। कॉल ऑन का मतलब होता है टेलीफोन नहीं होता, विजिट करना, हम्म, ठीक। कॉल ऑन का होता है विजिट करना। स्टेप आउट मतलब होता है बाहर निकलना, और अनाउंस मान ले मालूम होगा आपको, घोषणा करना, ऐलान करना। अगला देखेंगे उन्नीस नंबर पे का क्या है, इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको P Q R S set करना है। हम्म, P Q R S set करना है इसमें आपको, बताइए। देखिए अरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस आएंगे, सेंटेंस को सही क्रम में लिखना है, बताइए किसका कौन सा क्रम किसका होगा।
तो पी क्यू आर एस दिया हुआ है जो इसमें, तो आपको सेट करना है पी क्यू आर एस में, पी क्यू आर एस में आपको सेट करना है। तो देखिए सबसे पहले क्या है आपका पी दिया हुआ है, पी, ठीक है। पी क्या बातें कह रहा है, क्यू क्या कह रहा है, और आर क्या बातें कह रहा है, और एस क्या बातें कह रहा है। अब हमने आपको बताया था शुरुआत वाक्य की प्रोनाउन से नहीं नाउन से होनी चाहिए, और पहला वाक्य ऐसा होना चाहिए जो परिचय दे। पहला शब्द जो पहला सेंटेंस होना चाहिए वो पूरे वाक्य का परिचय देने वाला होना चाहिए, इंट्रोडक्शन जिसे कहते हैं। तो कौन सा इसमें पी क्यू आर एस में है जो वाक्य की शुरुआत कर रहा है? देखिए पी क्या कह रहा है, biography of great man can also help. Biography जो है महान व्यक्तियों की भी इसमें मदद कर सकती हैं, भी जो आया है आल्सो भी मदद कर सकती हैं, मतलब इससे पहले कुछ ऐसी बात कही गई है जो जिसके विस्तार के कारण पी बात कही गई है। जो जीवनियां हैं महान व्यक्तियों की वो भी मदद कर सकती हैं, मतलब इससे पहले कोई ऐसी चीज़ है जिसने मदद की है, पी सेंटेंस ये बता रहा है। और क्यू बता रहा है, देखिए आपका क्या बता रहा है, courtesy and politeness is the key of good manner. ये बता रहा है दया और नम्रता, विनम्रता है, ये अच्छे मैनर्स के तरीके हैं, अच्छे मैनर्स के अंतर्गत आते हैं ये, ठीक है। क्यू ये बात बता रहा है, ठीक। और आर है no doubt these are little words, कोई शक नहीं है कि ये छोटे शब्द होते हैं, कोई शब्द नहीं ये छोटे शब्द होते हैं, कोई इसमें कोई संदेह नहीं है ये छोटे शब्द होते हैं। यानी कौन से ऐसे शब्द है जो बताना है जो छोटे हैं, जिनके बारे में आर वाले सेंटेंस में आपसे बताया गया है। तो अगला शब्द क्या है, अगला है हमारा एस कह रहा है। एस क्या कह रहा है, the use of polite words, इन शब्द नम्र शब्दों का प्रयोग, जैसे sorry, please, thank you, beg your general part, pardon, ठीक है, ये चीज़ें बता रहा है। इन शब्दों का प्रयोग हमको बनाता है दिमाग से हेल्दी। हम्म, तो अब आपने देखा जैसे कि इसमें पी से तो नहीं शुरुआत होगी, और क्या आर से भी शुरुआत नहीं होगी। अब बचे आपके क्यू और एस, तो बेस्ट जो है आपका क्यू है। क्यू जो है पूरे सेंटेंस का परिचय दे रहा है एक। हम्म, तो शुरुआत किससे होगी, क्यू से होगी आपकी। क्यू के अब दो ऑप्शन हैं, ठीक। क्यू के बाद क्या है, ए कट गया और डी कट गया। क्यू के बाद है पी है, ठीक है। इसमें सी और बी दोनों एक जैसे मिसप्रिंट हो गए हैं, ठीक है। तो दोनों ऑप्शन एक जैसे हैं। अब तो आपको पता चलेगा क्यू पी एस आर, दो ऑप्शन प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है, क्यू पी एस और लास्ट में क्या आएगा, आर आएगा।
ये आपका हो जाएगा। देखिए अगला क्या दिया हुआ है, अगला ट्वेंटी नंबर का है। ट्वेंटी नंबर में है identify the segment in the given sentence which contain the, जिसमें ग्रामेटिकल एरर हो वो भाग बता, भाग बताना है आपको, वो पार्ट बताना है, ठीक। सोनी एक और करेक्ट का वाक्य दे दिया गया है, Soni take her daughter to the park in the evening in a stroller. तो क्या है ट्वेंटी नंबर में क्या गलत होगा? अब इसमें जानते क्या है, इसमें है इस वाक्य में सोनी टेक्स हर डॉटर के स्थान पर सोनी टेक्स हर डॉटर होगा, ठीक है। मतलब सिंपल है ये तो, सोनी टेक्स है ना, ये टेक, तो टेक के स्थान पर टेक्स हो जाएगा। प्रेजेंट इंडेफिनिट की एरर है, सरल है, इजी है, हम्म, कोई कठिन नहीं है। Soni takes her daughter, Sonu ले जा, सोनी ले जाती, प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, एक वचन सोनी है, ऐसे यही से लगाएंगे। चलिए अगला देखेंगे। ये अब एक क्लोज टेस्ट आपको देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स, उसी का है ये क्लोज टेस्ट। सब पूरा सेंटेंस पढ़ के अर्थ निकालिएगा। क्या है, आ, कह रहा है आपका कि कहाँ से शुरू है, सिर्फ ये आपका इसमें है सेंटेंस कह रहा है Swami father reads out to Swami the news of a young boy. Father ने बताया यंग बॉय की कहानी बताई। अब यंग, यंग बॉय के बाद क्या आएगा, विच आएगा, हुम आएगा, हु आएगा, दैट आएगा। व्यक्ति के नाम के बाद हु आता है, बहुत इजी है। Who had faced a tiger, पिताजी ने बताया कि एक यंग व्यक्ति के बारे में, में लड़के के बारे में जिसने सामना किया था का टाइगर का, और कब किया था, वाइल रिटर्निंग होम, घर से लौटते समय। नंबर टू पे है स्पेस और पाथ, किस पाथ पे सामना किया था, फ्रॉम the path आएगा, क्या आएगा, फ्रॉम the रास्ते से सामना उसने किया था। और क्या है, और है अगला from the path home, from path, he had faced a tiger while returning home, कहाँ से लौटते समय, from path. What do you, what do you space Swami, दिया है what do you space Swami, क्या भरेंगे तेईसवें नंबर में, what do you space Swami, what do you, तो इसमें क्या होगा, व्हाट डू यू टेल होगा, टाक होगा, स्पीक होगा, व्हाट डू यू क्या होगा, टाक, स्पीक, से या टेल। हम्म। एक साधारण बात के लिए होगा से का प्रयोग, व्हाट डू यू से होता होगा, ठीक है, आप क्या कहते हो, हम्म, टेल नहीं होगा, आप क्या कहते हो। हम्म, और अगर ही आस्क्ड, उसने का पूछा, I space must have been very strong, I और स्पेस क्या होगा, चौबीसवें में क्या भरेंगे, no regard suggest think, no regard suggest think में भरेंगे हम सजेस्ट, आई सजेस्ट हो जाएगा। और पच्चीसवां का होगा क्लोज टेस्ट, आ, क्या होगा पच्चीसवें का, इसमें है must have been very strong and space person, and कैसा पर्सन, ग्रो अप पर्सन हो जाएगा। ठीक है, चलिए स्टूडेंट्स ये क्लोज टेस्ट थे, प्रैक्टिस करते रहिए क्लोज टेस्ट की। हमारे वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और कैसा लगा बताइए। हम्म, लाइक के अलावा भी अगर जो इम्प्रूवमेंट चाहिए आप बताइएगा, ठीक है, हम देंगे। S S C C H S L के जो क्लासेस शुरू हुई हैं इसमें हम आपको देते रहेंगे। सी एच एस एल है आपको एग्ज़ाम है और आप भी तैयारी करते रहिए बेहतर से बेहतर। और जो मैथ है, रीजनिंग है, जीके है, इसकी भी क्लासेस मिलेंगी आपको S S C C H S L. चलिए फिर मिलेंगे।